किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, जो मैंने बायो फर्टिलाइजर की जो लास्ट वीडियो बनाई थी तीन सौ पचासी पॉइंट छह, उससे किसानों ने बहुत सराहा है और जो उसमें मैंने बात की थी उस पर आधारित ही आज मैं ये वीडियो बना रहा हूं, जो है चार सौ छह नंबर और इसका टाइटल है स्वस्थ भूमि के लिए मिट्टी टेस्ट। मेरे पास बहुत किसान आते हैं और जो भी आते हैं मैं उन्हें ये कहता हूं कि भाई आप कोई भी काम करने से पहले खेती में अपनी ज़मीन की मिट्टी का टेस्ट अवश्य कराएं और टेस्ट के बाद में ये देखें कि आपको किन चीज़ों की आवश्यकता है। तो वो मिट्टी टेस्ट की रिपोर्ट करवाते हैं और मेरे पास भी भेजते हैं कि हमें बताइए इसमें क्या करना है। तो मैंने ये सोचा कि मैं सभी किसानों के लिए एक ऐसी वीडियो बनाऊं जो मैं अपनी मिट्टी की रिपोर्ट को साधारण भाषा में समझ सकें और उसका पूरा फायदा ले सकें। जो भी हम खाद डालते हैं या हम बायो फर्टिलाइजर का प्रयोग करते हैं, मैंने बताया था कि वो इस बात पर निर्भर करता है कि आपकी जमीन में जो न्यूट्रिएंट हैं, जो तत्व हैं, मुख्य तत्व हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास, उनकी मात्रा कितनी है, उन्हें ध्यान में रखकर ही हमें करना है। आज इस चीज से आपको ये क्लियर हो जाएगा कि हमें मुख्य रूप से उसमें क्या चीजें देखनी चाहिए। ये जो रेफरेंस लिया है मैंने, ये तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का स्टैंडर्ड लिया है, जिसमें मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा साधारण भाषा में कि आपको अपनी रिपोर्ट की एनालिसिस कैसे करनी है। इसमें मैंने छह बिंदु लिए हैं। एक है पी एच, यानी कि आपकी जमीन क्षारीय है, अम्लीय है या सामान्य है। एक लिया है organic carbon, जिसका अर्थ है कि आपकी जमीन की ताकत कितनी है। organic carbon बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सबसे अधिक जो फायदा इससे लेते हैं वो लेते हैं सूक्ष्म जीव। जो भी खाद और पानी आप देते हैं उनको ग्रहण करने में पौधों को उन्हें सहायता करते हैं। और तीसरा है ई सी, यानी Electric conductivity, यानी विद्युत चालकता। विद्युत चालकता ये होती है कि जो भी हम न्यूट्रिएंट या माइक्रो न्यूट्रिएंट तत्व और सूक्ष्म तत्व देते हैं वो पौधों को कैसे पहुंचते हैं और कितनी जल्दी पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते, या उन्हें बहुत जोर लगाना पड़ता है, ये इस बात को इंडिकेट करती है। और अगला है नाइट्रोजन, के हमारी जमीन में जो नत्रजन की मात्रा है वो कितनी है, फास्फोरस की मात्रा कितनी है और पोटास की मात्रा कितनी है।
जो ये नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास है, इनकी जो मात्रा ले रहे हैं हम, ये किलोग्राम पर हेक्टेयर में, यानी एक हेक्टेयर में इतने किलोग्राम होनी चाहिए। अगर आप इसे एकड़ में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो टू पॉइंट फाइव से इसे डिवाइड कर दीजिए, यानी अगर दस है, जैसे ये दो सौ चालीस है, तो पचानवे किलोग्राम पर एकड़ आएगा इसका। आइए शुरू करते हैं। जो पी एच है, अगर आपका पी एच छह से कम आया है तो ये मान लीजिए कि आपकी जमीन अम्लीय है, तो उसमें जो भी पोटेशियम या फॉस्फेट आप डालेंगे वो पूर्णतः नहीं लगेगा। जैसे मैंने बताया था कि अगर आप पचास किलो डालते हैं तो उसमें से वो बीस से पच्चीस किलो अघुलनशील अवस्था में पड़ा रहता है। जो अम्लीय कुछ तत्व है जो वो फॉस्फेट या पोटेशियम के साथ मिलाकर अघुलनशील यौगिक बना देते हैं, उनके साथ क्रिया करते हैं और जितना खाद आप डालते हैं वो नहीं मिलता। अगर वो छह से साढ़े आठ है, यानी ये सामान्य बताया गया है, वैसे तो छह से साढ़े सात मानते हैं, पर इन्होंने लिखा है, मैं इसको चैलेंज नहीं कर रहा हूं, पर कई जगह साढ़े सात तक लिखा है, साढ़े सात से ऊपर अधिक माना जाता है। फिर भी हम मान लेते हैं, क्योंकि मैं तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बहुत पेपर पढ़ता हूं और मुझे उनमें काफी सत्यता जांच आती है। हो सकता है उन्होंने उत्तर भारत, मध्य भारत और दक्षिण भारत या पूरे भारत को कुछ भागों में डिवाइड किया हो और उनका जो सबको मिलाकर उन्होंने उसका एक एवरेज निकाला हो। तो ये कहते हैं कि छह से आठ तक अगर आया है, वो आपकी रिपोर्ट में लिखा हुआ है, तो वो सामान्य है, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। सामान्य रूप से जब नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास डालेंगे तो ये आपको जितना डालेंगे उतना तो नहीं मिलेगा, लेकिन आधे से अधिक जो है ना वो घुलनशील हो जाएगा, क्योंकि न आपकी जमीन अम्लीय है न क्षारीय है। अगर ये आठ से ज्यादा है, साढ़े आठ से ज्यादा है तो समझ लीजिए, या आठ से ज्यादा है तो समझ लीजिए कि ये जमीन आपकी क्षारीय है और फिर यहाँ पर कुछ तत्व इनको पूर्णतः उपलब्ध होने में बाधा पहुंचाते हैं और उपलब्ध नहीं होने देते। organic carbon ये है कि जो आप खाद डालते हैं या उनके जो अपशिष्ट होते हैं, खेत के जो बचे हुए पराली है, पाती है, ये चीज होते हैं, जानवर मरते हैं, गोबर का खाद डालते हैं आप, सभी पत्ते गिरते हैं, उन सब से organic carbon बनती है। अंत में जो हमारी जमीन है उसकी ताकत है। अगर ये पॉइंट फाइव से कम है तो समझ लीजिए आपके जमीन की ताकत कम है। फिर उसमें एन पी के का यही प्रॉब्लम आएगी कि पूरा फास्फोरस और पूरा पोटास नहीं मिल पाएगा। और अगर पी एच कम हुआ या ज्यादा हुआ तो समझ लीजिए कि आपको बहुत ही कम मात्रा में उसका लाभ मिलेगा और आपको बायोफर्टिलाइजर का एप्लीकेशन अधिक से अधिक करना पड़ेगा। तो हमें पी एच और OC इन दोनों को मिलाकर भी देखना है।
अगर हमारा ये देखिए इसका organic carbon है, ये देखिए पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन फाइव तक है, तो समझ लीजिए कि आपके जमीन की ताकत अच्छी है। हम ये कह सकते हैं अगर पॉइंट फाइव, पॉइंट सिक्स या पॉइंट फाइव फाइव है तो ये लगभग मतलब सामान्य है और पॉइंट सेवन फाइव तक सामान्य है। तो और अगर आपका पी एच सिक्स से आठ पॉइंट पांच है तो समझ लीजिए आप बहुत ही भाग्यशाली आदमी हैं। अगर ये पॉइंट सेवन फाइव से अधिक है तो आपकी बल्ले बल्ले है, यानी कि अगर पॉइंट सेवन फाइव या उससे अधिक है, पॉइंट एट है, पॉइंट नाइन है, वन है, तो आपकी कार्बन बहुत अच्छी है। और इसे बनाए रखने के लिए हर वर्ष उसमें गोबर की खाद कम से कम एक ट्रॉली यानी चार टन प्रति एकड़ अवश्य डालें। अगर ये स्थिति है आपकी और ये पी एच सिक्स से आठ के बीच में है, यानी आपके कार्बन पॉइंट सेवन फाइव या उससे अधिक है और छह से आठ के बीच में है, तो समझ लीजिए जितनी मात्रा पोटेशियम और ये फास्फोरस की डालेंगे तो वो अधिक से अधिक मिलेगी बिना बायो फर्टिलाइजर के। इसको कितनी मात्रा में बायो फर्टिलाइजर को प्रयोग करना है वो मैं बताऊंगा। तीसरा है ई सी यानी Electric conductivity, जिसे विद्युत चालकता बोलते हैं, जिसमें के करंट पास होती है। अब इसमें एक समस्या है कि ये मैंने दो पॉइंट लिए हैं, अगर ये एक से कम है तो समझ लीजिए आपको कोई भी परेशानी नहीं है, अगर एक से ज्यादा है तो आपकी परेशानी धीरे धीरे बढ़ती है। दो से ज्यादा होने पर थोड़ी और ज्यादा होगी, उसमें अंकुरण कम होंगे। अगर एक से कम है तो कोई भी समस्या नहीं है, बहुत अच्छे। अगर आपकी विद्युत चालकता एक से कम है और आपका organic carbon पॉइंट फाइव से पॉइंट सेवन फाइव के बीच में है और ये है तो आप बहुत अच्छे हैं। लेकिन अगर ये एक से कम है और ये अधिक है आपका, ये organic carbon point seven five है और ये सामान्य है, तो आप बहुत भाग्यशाली आदमी हैं। अगर ये हम सबको ये मिला लें इस इस वाले को, तो आप बहुत ही अच्छे किसान हैं और भाग्यशाली हैं, यानी कि आप बहुत मेहनत करते हैं। अगर ये एक से ज्यादा है, दो से ज्यादा हुई तो आपका अंकुरण कम होगा, उसमें बाधा पहुंचाएगा। और अगर तीन से ज्यादा हुई तो जो भी पदार्थ आप डालते हैं, जैसे माइक्रो न्यूट्रिएंट देते हैं, न्यूट्रिएंट देते हैं, वो पूरे नहीं मिलते। तो आपकी जमीन की स्वच्छता इन तीन पॉइंट पर बहुत निर्भर करती है कि जमीन कैसी है, अम्लीय, क्षारीय है, सामान्य है, organic carbon कितना है और उसकी विद्युत चालकता कितनी, इन तीन चीजों का ध्यान रखना है। उसके बाद आते हैं तीन पॉइंट मुख्य। नाइट्रोजन, जो ये किलोग्राम पर हेक्टेयर में बनाई है, यानी एक हेक्टेयर ढाई एकड़ में कितने किलोग्राम होनी चाहिए। अगर ये दो सौ चालीस किलोग्राम पर हेक्टेयर से कम है तो हम कहेंगे कि आपकी जमीन में नाइट्रोजन की मात्रा कम है और इसे बाहर से देने की आवश्यकता है।
अगर ये दो सौ चालीस से चार सौ अस्सी के बीच, यहां ध्यान रखना कि एक रेंज दी गई है कि दो सौ चालीस से और चार सौ अस्सी के बीच में है, तो हम कहेंगे कि ये सामान्य है और बायो फर्टिलाइजर से भी आपका काम चल सकता है। और अगर बाहर से आपको यूरिया के द्वारा इसकी पूर्ति करनी पड़ी तो बहुत कम मात्रा में आपको देनी पड़ेगी। और ये चार सौ अस्सी से ज्यादा है, ध्यान रखिए, अगर ये चार सौ अस्सी से ज्यादा है तो आपको केवल जो बायो फर्टिलाइजर है, जो कि एजोस्पिरिलम है, एसिटोबैक्टर है, एजिटोबैक्टर है, राइजोबियम है, इनमें से जो भी नाइट्रोजन फिक्सिंग वाले बैक्टीरिया हैं उन्हें ही डालिए और आपको ऊपर से डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अस्सी परसेंट जो नाइट्रोजन है वो हमें हवा और पानी से मिलती है। अब आते हैं फॉस्फेट के बारे में। फॉस्फेट हमें कहां से मिलता है? फॉस्फेट हमें मिलता है, एक तो मिलता है डी ए पी से, जिसका अर्थ होता है डाई अमोनियम फॉस्फेट, ये वाला मिलता है हमारे को फॉस्फेट। और एक मिलता है एस एस पी से, सिंगल सुपर फॉस्फेट, एक ये मिलता है हमारे। तो ये दोनों जो है ना हमारे फॉस्फेट होते हैं, ठीक है। अब हमें जो भी फॉस्फेट हम डालते हैं, अगर वो फॉस्फेट ऑलरेडी जमीन में जो आपकी रिपोर्ट है कह रही ग्यारह किलोग्राम पर हेक्टेयर से कम है या ग्यारह किलोग्राम तक है, तो समझ लीजिए कि उसकी मात्रा कम है और आपको बाहर से डालना ही पड़ेगा। अगर वो ग्यारह से बाईस के बीच में है तो सामान्य है, तो आपको बहुत कम डालना पड़ेगा। जहां भी सामान्य है वहां पर हमें कम डालना पड़ेगा। और अगर बाईस से अधिक है, बाईस से अधिक है तो आपको इसे डालने की जरूरत नहीं है। आप इसमें केवल पी एस बी यानी फॉस्फेट सोलेबलाइजिंग बैक्टीरिया, जो मैंने बताया था कम से कम पाँच सौ एम एल, या आप अगर एक लीटर भी डालेंगे पर एकड़, ये पर एकड़ है, डालेंगे तो जो ये अघुलनशील पड़ा हुआ है ये उसकी मात्रा बताता है, तो ये पूरा का पूरा आपके पौधों को मिलेगा। इसी प्रकार जो पोटेशियम है, ये अगर एक सौ दस किलोग्राम पर हेक्टेयर से है कम है तो इसे इसकी मात्रा कम मानी जाएगी, और एक सौ दस और दो सौ अस्सी के बीच में है तो ये सामान्य रूप से है, यानी कि आपको थोड़ा डालना पड़ेगा, लेकिन जो हमारा के एम बी है उसका प्रयोग हमें करना पड़ेगा। यहां पर कम वाले में आपको कम ही खाद डालना पड़ेगा और आपको ये भी डालना पड़ेगा पाँच सौ एम एल तक। और अगर ये अधिक है तो खाद की मात्रा बहुत कम करिए या नहीं भी कम करिए, लेकिन इसको एक लीटर तक बढ़ा दीजिए, एक लीटर पर एकड़ इसको बढ़ा दीजिए।
तो आपको फायदा ही फायदा होगा। किसान साथियों, इसका कोई अंत नहीं है, लेकिन आज मैंने एक कोशिश की है कि आपको P H, O C, E C, N, P K में और इन्हें कितना आपकी जमीन में होना चाहिए, रिपोर्ट में होना चाहिए। एक रिपोर्ट मेरे पास आई, इस रिपोर्ट को ध्यान से देखिए। इसमें जो भी कहीं भी ये नहीं लिखा हुआ कि सामान्य मात्रा क्या है, लेकिन फिर भी हर जो इनकी रो है, जो लाइन है, उसके सामने इन्होंने सामान्य लिख दिया। किसान साथियों, ये गलत रिपोर्ट है और ये किसानों के साथ खिलवाड़ है। अगर कोई भी रिपोर्ट आपके पास आती है तो वहां पर आपकी मात्रा बतानी चाहिए। पहले तो ये लिखना चाहिए उस रिपोर्ट में, जैसे कि ये मैं दिखा रहा हूं अभी, इस रिपोर्ट में देखिए कि इसकी सामान्य मात्रा कितनी होती है, और फिर ये दिखाना चाहिए कि आपकी कितनी आई है, रिजल्ट कितना है, या आपका रिजल्ट कितना है और कितना होना चाहिए सामान्य मात्रा। और उसके बाद टिप्पणी आनी चाहिए कि जमीन में ये आपकी ज्यादा है, कम है या सामान्य है, इस तरह से आनी चाहिए। जो ये कैथल वाली रिपोर्ट है ये बहुत ही गलत रिपोर्ट है। इन्हीं चीजों से बचने के लिए मैंने आपको ये टेबल बताई है। इस टेबल को मैंने वीडियो के बीच में भी दे दिया, आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए या वेब गूगल पर करिए और आपको तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का ये टेबल मिलेगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।